आपका स्वागत है शिक्षार्थियों आज हम उच्चतर मादिमिक इस्तर पर एक पार्ट सोचना प्रध्योगी की सुरूप और महत्व पर बात्चित करने जा रहे हैं आज जानते हैं कि सोचना प्रध्योगी की छेतर में लगातार विकास हो रहा है और इस विकास को किस तरह से समझा जाए इसके बारे में हम विश्तार से बात्चित करेंगे इस बात्चित के लिए हमारे साथ हैं दॉक्टर सूर्यनाथ सिंग वरिष्ट पत्रकार जनसत्ता में इस कारेक्रम में आपका स्वागत है धन्यवाद तो आप सुचना प्रध्योगी की कही समय है शिक्षार्थियों अगर कहा जाए तो यह युग यह जमाना यह समय सूचना प्रध्योगी की कही समय है जितनी तेजी से सूचना प्रध्योगी की चेत्र में विकास हो रहा है शायदी किसी और चेत्र में हो रहा है इसका पहला कारण तो यह है कि हर कोई तुरंद सूचना चाहता है, हर छेतर में सूचना चाहिए, चाहे वो उद्यो का छेतर हो, शिक्षा का छेतर हो, या समचारों का मामला हो, हर छेतर में हर आदमी सूचना के लिए लालाइत रहता है, उत्सुक रहता है, जानकारी चाहिए उसको हर समय तो उस धंग से पहले के जमाने में क्या होता था कि अखबार होता था एक माध्यम जो लोगों तक पहुंचता था और सुचना पहुंचती थी समचार पहुंचते थे अब दूसरे तरह के साधन आ गए हैं जैसे टेलिविजन हैं इंटरनेट के जरिए या मुबाइल पर बहुत सारी चीज़ें आ रही हैं तो सुचना के शेत्र का बहुत तेजी से विस्तार हुआ है और उसका फैदा भी हुआ है विस्तार होने से फैदा यह हुआ है कि हर व्यक्ती हर छेत्र में जिस्वी छेत्र में लगा हुआ है अपने मतलब की चीज़ें जो उसको चाहिए जानकारी वो सुचना के माध्यम पर उपलब्ध हो जाती है इंटरनेट के जरिए जैसे एक व्यापारी है, व्यापार के छेत्र में उसको अपने उद्योग को आगे बढ़ाना है, अपने कारोबार को आगे बढ़ाना है, तो वो सूचना प्रोध्योगी के जरिये अपने विग्यापन देता है, या दूसरे उसी अपने ही छेत्र से जुड़ी हुई चीजों को जानकारी लेता है लोग कहा क्या क्या हो रहा है तो जानकारिया ले के और फिर वो अपने ढंसे उस में नएने ब्रयोक करता है और उसको आगे लेके जाता है तो यह सूचना प्रोधियूजिकी का महत्त्व है इसमें जैसे अभी आपने बताया कि आर्थिक छेत्र हो, या फिर सामाजिक छेत्र हो, मनुरंजन का छेत्र हो, अलग-अलग छेत्र में हर जगह पैठ सुचन करांती की है और हम ये उमीद भी करते हैं कि इंटरनेट के माध्यम से हमें सब कुछ जानकारी मिल जाए तो क्रांती सी रूप में है कि हम पूरी तरह से निर्भर हो गये हैं और अनेक कंपनीया इसमें आ गई है उनमें भी एक होड नजर आ रही है क्या हाँ, कंपनियों में होड है, कंपनियों में देखिए, इसके दो, मैं सो रूप देखता हूँ, होड दो रूपों में है, एक तो संचार माध्यमों का अपना होड है, जो संचार माध्यम है, उनका होड है, जैसे टेलिवीजिन है, या इंटरनेट पर बहुत तरह के कारिक्रम, जैसे बहुत सारे लोग चलाते हैं, वेबसाइट चलाते हैं, यूट्यूब से यूटूब पर बहुत सारे कारेक्रम डालते हैं, तो उनका आपसी जो होड है वो तो है ही, कमपनियों का जो आपसी होड है, कमपनिया मतलब जो कारोबार के छेतर में काम कर रहें, एक pierwszy चीज की क्वाम चाहिं मालर जेया कि वस्तर कंपकस करें। sewer और हो गर्ष को संतुश्ट है। तो ये मुख्य गुण है और उसको लेके खोड़ है कि कैसे हम कम कीमत में बढ़िया चीज उपलब्द करा पाएं अब उसके लिए होता क्या है कि संचार माध्यम कैसे इसमें आपका सहयोगी बनता है कि आप विग्यापन देते हैं विग्यापन के जरिये बढ़ चड़के अप अपनी उसकी क्वालिटी उसकी गुणवत्ता के बारे में बताते हैं उसके रंग उसके तमाम जो खासियत होती हो विग्यापनों के जरिये जारी करते है अब विग्यापनों का स्वरूप क्या हुआ एक तो प्रकाशित करते हैं आप विग्यापन या वीडियो के जरी विग्यापन देते हैं, एक विग्यापन होता है कि आप खुद दावा करते हैं, उस पर जा करके, जो कमपनियां हैं, बहुत सारी, आप देखते होंगे, कि आपके मोबाइल पर विग्यापन आते रहते हैं कमपनियों के, कि फला चीज खरीदिये इसमें ये विशेस्ता है अब उसमें आप खुद अपने सवाल भी पुन से पूछते हैं कि इसमें क्या खास बात है तो आपको जवाब भी तुरंद कर तुरंद मिलता जाता है उस हिसाब से आप तै करते हैं कि यह चीज हमें खरीदनी चाहिए या नहीं खरीदनी चाहिए तो इसमें इस तरह से एक होड एक प्रतिसपरधा जो है एक ग्रहक के पक्ष में जाती है कि ग्रहक को अच्छी से अच्छी चीज अच्छी गुडवत्ता की चीज मिलती है तो इस हिसाब से संचार माध्यम आपके लिए हाम आदमी के लिए बहुत उपयोगी सावि है तो उसमें आप विद्यारतियों को क्या बताना चाहेंगे एक चीज की आज क्या हो गया कि हर चीज सेटेलाइट सेटेलाइट मतलब उपगरह जो हम छोड़ते हैं तो उसमें उपगरह के जरिये अफसारी चीजे अपनी गुणवत्ता को सुधारने के लिए संचार माध् चलता था तो आप देखते थे कि उस तरह से क्वालिटी नहीं आती थी उस तरह से नचचित्र आते थे अब HD और क्या कहते हैं जो LED इस तरह के जो किस विधाये आगे हैं तो अच्छी चित्र और उसकी क्वालिटी जो आने लगी है तो वह उपगरह से ही सम्भभ हो पाया उपगरा क्या होता है कि हम एक प्रित्वी की कच्छा में ऊपर एक सेटिलाइट छोड़ते हैं, उपगरा छोड़ते हैं, जहां पर की एक कम्प्यूटर लगा होता है, उस कम्प्यूटर में हम यहां से चीजें भेजते हैं, जिसको अपलिंकिंग कहते हैं, यहां से आप वहा आफे उसकी क्वालिटी होती है। तो ये जैसे रेड़ियो है या टेलीविजन है तो ये उसी के माद्यून से होते हैं। रेडियो में दो किक वैंगे पिक्क हंगे खाओंने नहीं souच시라 रेडियो में दो तरह का है तो एक काहिए फ्रिक्वर्ट करें ये काम करें एक होता है जैसे FM रेडियो है तो FM रेडियो सारे उपग्रह के जरीए काम करते हैं क्योंकि आप यहां से धुने वो से क्या होता है दो उसके तरीका यह होता है विद्यार्थियों को समझने की बात है कि जैसे हमारी प्रिथवी गोल है गोल है तो एक जो हर्ट्स वाले जो दो सीधे फ़ेळती है तो सीधी तरंग आती है तो उसकी बहुत अच्छी होती γब आप प्रिथवी के अच्छा में तरंग के चल रही होती है तो कभी बादल है हवा है बारिश है तो उसमें आपका रेडियो पकड़ने में मुश्किल करता है तो इसलिए अब से ट्लाइट जब कहते हैं, इंटरनेट का मतलब होता है कि एक computer से या एक माध्यम से बहुत सारे माध्यमों का जुड़े होना, जैसे हम Facebook प्रकामालीजे की है, हमारे जितने भी मितने हैं, एक mobile से हम, बहुत सारे मितनों से जुड़े हुए हम बात कर सकते हैं, यहां तक कि जो cellular phone है, जिसको और उस जगह पर आपकी सारी जो सूचनाएं हैं, वहां पर जमा होती हैं, और वो सूचनाएं फिर आप तक आती हैं, तो यह सब चीजे हैं, जो आप email भेजते हैं, वो भी satellite के जरीए ही जाता है। इसमें जो साधनों का प्रियोग हुआ, उसकी वज़े से संचार और आसान हो गया, और qualitative भी हो गया। इसमें एक महत्वपुर्ण जो सवाल है कि इसका लाब कहां कहां मिलता है, उस पर थोड़ी सी चर्चा करना चाहेंगे। संचार माध्यमों का लाब अब तो यह है कि दुनिया का प्रियास यह है कि दुनिया का कोई भी व्यक्ति ऐसार ना बचे जो संचार माध्यमों से उसका जुडाव ना हो, यह वो खेती बाड़ी का मामला हो। हर किसान तक अब यह सरकार भी खुदी ओजनाय चलाती है जो कि सेटलाय मतलब मोबाइल के जरिए आपको बहुत सारी जानकारियां दी जाती है जो क्या करते हैं हेल्प लाइन शुरू की जाती है आपको खेती बारी से संबन दित हेल्प लाइन पर बात करनी है आप अपने मोबाइल के जरिए SMS करके या फून करके जानकारियां ले सकते हैं वैसे ही जैसे जो पढ़ाई लिखाई करने वाले लोग हैं आप देखिए शिक्षा के छेत्रे में तमाम विश्व विद्याले आपका मुक्त विद्याले संस्थान जो है वो पाठिक्रम अपने वहां पर इंटरनेट पर लोड करता है बहुत तरह के वीडियो लोड करता है तो जो शिक्षार थी किताब नहीं पढ़ पा रहे हैं या दिन में कुछ और काम कर रहे हैं और वो चाहते हैं कि हम थोड़े तक हाली समय में तो हर समय किताब लेके चलने के बजाए अगर उनके पास एक मोबाइल सेट है तो उस मोबाइल सेट पर अपना लाग इन खोलते हैं और वो अपना चैक्टर पढ़ लेते हैं या बीच वीच में तो यह सुविधा उनको हुई है इसका मतलब कि शिक्षा के प्रचार प्रसार में बहुत बड़ा योगदान है इसका अब तो यह है सरकार भी चाहती है जिस तरह से हमारे देश में आबादी बढ़ी है उसमें अब यह माना जा रहा है कि संभव नहीं है कि हर व्यक्ति को परिसर में हर विद्याले में किसी संस्थान में शिक्षा दी जा सके बहुत खर्चिला काम हो गया तो अब परिसर मुक्त बनलब दोर दिया जा रहा है कि आप एक परिसर में जरूरी नहीं कि आप क्लास्रूम में बैठके ही पढ़ें एक परिसर मुक्त शिक्षा की बात हो रही है और हो रही है यहां तक है रिजुकेशन में तमाम विश्व विद्याले अपना उपन लर्णिंग का कारिक्रम चलाते हैं विश्व भूज के उज्व पैमाने पर प्रोग्राम बनाया हुआ है जो कि किसी विश्व विद्याले की चाही हो विद्धयार्ति हो अध्यापकों उस पोटल पर जा के देख सकतेह सीख सकते गह समझ सकते हैं आपका ओपन open school जैसे जिससे आप जुड़े हुए हैं वहाँ पर कितनी सारी चीज़ें आपको कोई जरूरत नहीं है कि हर समय आप वहाँ पर उपके कार्याले जाएं तब ही सारी सूचना है बिले कि बहुत सारी सूचना है आपको उपलब्ध है और मुक्स के माद्यम से सारा पाठेकरम उपलब्ध कराए गया है सारे वीडियो उपलब्ध कराए गये हैं तो यह बहुत ही एक शशक्त माद्यम के रूप में सामने आया है बहुत जरूरी जरूरी चीज़ें सूचना परोदयोगी की सिख्षा के प्रसार में तो मतलब वर्दान साबित होने जा रहा है कि आप घर बैठे हर समय चलते फिरते आप पढ़ाई कर सकते हैं कोई जरूरी नहीं है कि आप कख्षा में बैठके ही पढ़ाई करें अध्यापक से इस सीखें. इसी तरह से मनुरंजन के छेत्र में हैं. मनुराजन के छेतर में पहले क्या होता था आपको एक जगह जाना पड़ता था चाहे वो नाटक देखने जाना पड़ता था या कोई और संगीत कारिक्रम है देखने जाना पड़ता था अब क्या हो गया है कि बहुत सारी चीजें जैसे यूट्यूब पर आप जाते हैं आपको कोई गीत सुनना है संगीत सुनना है पुराना हो या एकदम नया हो, तो आप अपने मुबाइल पर या घर पर, आप आपके घर के टीवी में भी, टेलिवीजन में भी इंटरनेट से जोड के आप नई से नई फिल्में देख सकते हैं, वैसे ही आप चलते फिरते सुनते रहते हैं, फिल्में देखते रहते हैं, आ सामाजिक और राजनीतिक जागरूकता लाने में कैसे भुमिका रही है? सामाजिक जागरूकता और राजनीतिक जागरूकता लाने में दो बहुत ही महक्पूल भुमिका. मीचिंद ईन्ध विष्वासों ये जखड़य फे गउत दिस्यारि मॉटिय कई। हम लोग प्रहावी थी अब ये संचार माध्यमों के आने से क्या हुआ है कि बहुत सारी चीजों के वैज्ञानिक तथ्यों को से हम परचित हुए हैं और उसकी तहर तक जाने लगे हैं तो एक तो हम में समाजिक जागरूपता आई है अपने अधिकारों के बारे में जागरू पर अब हर घर में टेलिवीजन है हर हाथ में मुबाइल है तो वो देखता है कि दूसरे समाज में कैसे विकास हो रहा है दूसरे देशों में कैसे विकास हो रहा है तो वो चाहता है कि हमारे आवे तो ये एक जागरूपता आई है इसी तरह से राजनितिक जागरूपता कि आई है बड़े पैमाने पर अच्छा एक तो क्या हुआ है कि संचार माध्यमों का प्रसार देखे कि कि स रूप में बहुत तेजी से हुआ बहुत इलेक्राणिक माध्यमों के आने से सुचना परोधोगी जिसको हम new media कहते हैं नया संचार माध्यम जिसको कहते हैं पहले क्या होता था कि अखबार एक माध्यम होता था तो अखबार छप के 24 गंटे बाद आपके घर पहुंचता था चोविस गंटे बाद वो सुचना आपके पास पहुंचती थी आप पढ़ते थ अब क्या हो गया है कि पलपल की जो न्यू मीडिया है न्यू मीडिया जब हम कहते हैं तो उसमें न्यू मीडिया में आपका है अब इंटरणेट की एक कोई एक माने पर बहुत सारी चीज़ से आपड़कारिता थेजैसे पá संज्जाल तो not वाट्सेप पर लेते हैं, बहुत सारी चीजें आप YouTube पर देखते हैं, तो यह नू मीडिया के अंतरगत आते हैं, तो नू मीडिया के विकास से क्या हुआ है? कि जनलिजम का एक नया आयाम खुला है, मतलब पत्रकारिता का एक नया आयाम खुला है तो जो वेब पत्रकारिता है, वेब पत्रकारिता में क्या होता है कि आप घर बैठे, अपना एक पन्ना खोलते हैं, मतलब जो आपने वेब साइट अपनी बना ली है डब्लू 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 से यज़ा इस तरह के प्लेटा है YouTube पर आपने मानली एक चैनल सब्सक्राइब कर लिया है, खोल लिए है, अकाउंट खोल लिया है, तो आप घर बैठे, चलते फिरते, बहुत सारी चीजें आप सूचनाएं उस पर देते रहते हैं, आदान प्रदान करते रहते हैं, तो इस तरह से संचार माध्यम आप पल-पल की खबरें, पल-पल की चीजें और अपने आस पास बहुत, पहले क्या ह सूचनाएं इकठा करना बहुत मुश्किल काम होता था, चोटी जगों से सूचनाएं लेके और बड़े शहरों तक पहुंचाना फिर उन्हें प्रकासित करना या दिखाना, या भी देशों में जो कुछ घटित हो रहा है, उसकी सूचनाएं हम तक नहीं पहुँच पाती थ तक पहुँच पा रहा है, आप यहां लिख रहे हैं, आपकी सूचना वहां ऑस्टेलिया अमेरिका तक पहुँच पा रही है, तो यह जो न्यू मीडिया जनलिजम का जो आया है, अब वो आप देखें कि एक समय था कि वीडियो पत्रकारिता हुआ कर देथी, वीडियो पत् में एक बार दो बार होता था, ऐसे कई कारिक्रमों की याद कर सकते हैं, अब वो जमाना गया हपते भर, तो क्या एक पूरे दिन 24 घंटे का सबर नहीं है, लोगों में हर समय सूचना चाहिए, हर समय सूचनाव से ब्रेकिंग न्यूज आता रहता है, ब्रेकिंग न्यूज सबसे बड़ी बात यह है कि सरकारें सा जग हुई है, सरकारें भी बहुत तेजी सा जग हुई है, आप क्योंकि आप जागरूप हुए हैं, और बच्चों को भी जागरूप होना चाहिए, बच्चों को जागरूप, बच्चे गर ग्यान प्राप करना चाहते हैं, तो जाग बादचीत के लिए तो मुझे उमीद है कि आप इसका जरूर लाब उठाएंगे धन्यवाद आपका